इजराइल और फिलिस्तीनी के बीच खूनी संघर्ष जारी है। इजराइल के युद्धक विमानों ने रविवार तड़के गाजा सिटी के अहम हिस्सों में कई इमारतों, सड़कों और मीडिया दफ्तरों को निशाना बनाया है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के साथ बातचीत की है और नागरिकों और पत्रकारों की सुरक्षा पर चिंता जताई है। इजरायली हवाई हमले में शनिवार को गाजा शहर में एक ऊँची इमारत को नष्ट कर दिया है, जिसमें एसोसिएट प्रेस और अन्य मीडिया अकाउंटेंट्स के कार्यालय थे। जानकारी के मुताबिक मीडिया कार्यालय में मौजूद सभी पत्रकार, कर्मचारी और फ्रीलांसरों को इमारत से सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने इजरायली प्रधानमंत्री से फोन पर बातचीत की है। इस दौरान बाइडन ने हमास के मिसाइल हमलों के जवाब में गाजा में इजरायली हमलों के प्रति पूरा समर्थन व्यक्त किया है, लेकिन हमलों में आम नागरिकों के हताहत होने और पत्रकारों की सुरक्षा को लेकर चिंता भी जताई है। और देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का कहर देखने को मिल रहा है। वहीं महामारी के चलते मचे कोहराम के बीच राहत के संकेत भी मिल रहे हैं। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर में कुछ हद तक ठहराव देखने को मिल रहा है। केंद्र सरकार का कहना है कि कोरोना संक्रमण को लेकर स्थिति स्थिर हो रही है। साथ ही कहा गया है कि हम यह भी सुनिश्चित करने की दिशा में काम करेंगे कि कोरोना वायरस का तांडव आगे और स्थिर हो और संक्रमण के मामलों में तेजी से गिरावट दर्ज की जाए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि देश में शुक्रवार को सक्रिय मामलों में कमी आ रही है, जबकि ठीक होने वाले मरीजों की संख्या में वृद्धि हुई है। देश में एक दिन पहले कुल सक्रिय मामले छत्तीस दशमलव सात तीन लाख थे, वहीं जिसमें से एक दिन बाद यानी कि शुक्रवार को इकतीस हजार इक्यानवे की गिरावट दर्ज की गई है। मंत्रालय के मुताबिक पिछले सात दिनों में आपको बताते चले कि बीच में यहाँ पर 36 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में से 22 राज्यों में नए मामले में गिरावट दर्ज की गई है। हरियाणा, महाराष्ट्र, गुजरात और छत्तीसगढ़ में नए कोरोना मामलों में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। इसमें से 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में नए मरीजों में 10% से अधिक गिरावट दर्ज की गई है। कोरोना संक्रमित मरीजों की जिंदगी बचाने में प्लाज्मा थेरेपी असरदार साबित नहीं हो रही है। इसके इस्तेमाल के बावजूद संक्रमित की मौत और उसकी बीमारी की गंभीरता को कम नहीं किया जा सका है। सूत्रों के अनुसार ऐसे में जल्द ही इसे चिकित्सीय प्रावधान दिशा निर्देशों से हटा दिया जाएगा। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद और कोविड 19 के लिए गठित नेशनल टास्क फोर्स की शुक्रवार को आयोजित बैठक में सभी सदस्य सीएमजी से प्लाज्मा थेरेपी को हटाने पर सहमत थे। हाल ही में कुछ विशेषज्ञों और वैज्ञानिकों ने मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन को पत्र लिखकर कोरोना के इलाज में प्लाज्मा थेरेपी को अवैज्ञानिक बताया था और इस पत्र की प्रति आईसीएमआर प्रमुख बलराम भार्गव और एम्स के निर्देशक रणदीप गुलेरिया को भी भेजा गया था। विशेषज्ञों के अनुसार इसकी वजह से महामारी का प्रकोप कम होने की जगह बढ़ता जा रहा है, बढ़ सकता है। साथ ही आपको बता दें कि क्योंकि इससे वायरस के और विषैले स्वरूप के विकसित होने का खतरा है।